Hello all, welcome to the lecture. आज के लेक्चर में हम बात करेंगे लाभ के पद के बारे में, या फिर इसे इंग्लिश में हम Office of Profit भी कहते हैं। सो Office of Profit या फिर लाभ का पद, इसका क्या मतलब होता है इसके बारे में हम जानेंगे। तो अगर मैं बात करूँ लाभ का पद ये क्या है, भारतीय संविधान में या फिर संसद के द्वारा पारित किसी भी अन्य विधि में लाभ के पद को आप देखेंगे कहीं भी इसकी कोई परिभाषा ऐसे नहीं दी गई है, नहीं किसको कहीं भी परिभाषित नहीं किया गया है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि लाभ के पद के बारे में संविधान में उल्लेख जरूर किया गया है, आपको दिखेगा कि संविधान में लाभ के पद के बारे में कहीं ना कहीं कोई उल्लेख जरूर है, लेकिन कोई परिभाषा उसकी ऐसे नहीं दी गई है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 102(1) ए के तहत कोई व्यक्ति संसद या विधानसभा के किसी सदन का सदस्य चुने जाने के लिए अयोग्य होगा यदि वे भारत सरकार या किसी भी राज्य सरकार के अधीन किसी ऐसे पद पर है, वो पद क्या कर रहा है जहाँ उसे वेतन या कोई और फायदा मिल रहा है। तो आप देखेंगे कि लाभ के पद के बारे में कोई परिभाषा ऐसे दी नहीं गई है संविधान में, पर लाभ के पद के बारे में कई जगह ऐसा उल्लेख किया गया है। सो, हम कह सकते हैं कि इसके स्पष्टीकरण के अनुसार कोई भी व्यक्ति केवल इस कारण भारत सरकार या किसी राज्य की सरकार के अधीन लाभ का पद धारण करने वाला नहीं समझा जाएगा कि वह संघ या किसी राज्य का मंत्री है। सो, इसमें उन सभी पदों को भी शामिल किया गया है जिन्हें संसद या राज्य सरकार के द्वारा मंत्री पद का दर्जा दिया गया है। ऐसा किसी भी मामले पर यदि निर्णय लेना हो तो निर्णय की जो क्रिया है वो कैसे करी जाती है? सबसे पहले जो निर्णय करने से पहले राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग यानी इलेक्शन कमीशन की राय लेते हैं और जो राय उसके बाद इलेक्शन कमीशन द्वारा दी जाती है उसके अनुसार ही कार्य कराया जाता है। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 के सेक्शन 9 ए के अनुसार भी सांसद और किसी भी राज्य के विधायक को अन्य पद ग्रहण करने के लिए रोक का प्राविधान है। अब सबसे जरूरी हमारे लिए ये जानना है कि लाभ का पद Office of Profit आप किसको कह सकते हैं, ऐसी क्या कौन सी स्थिति है, ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे आप कह सकते हैं कि हाँ ये लाभ का पद है। तो कुछ शर्तें हैं Office of Profit के लिए। पहला कि लाभ का पद वह पद होगा या उसे कहा जाएगा जिस पर नियुक्त व्यक्ति या नियुक्त सरकार, नियुक्ति सरकार करती है और नियुक्त व्यक्ति को हटाने और उसके कार्यक्षेत्र का नियंत्रण करने का अधिकार किसके पास है? सरकार के पास में हो, तो वह लाभ के पद में आता है। या फिर पद पर जो नियुक्त व्यक्ति का जो पद को पद के साथ साथ अन्य वेतन और कुछ अलग सुविधाएँ अगर उसमें मिल रही है तो वो भी आपका लाभ के पद के अंदर आता है। जिस जगह या पद पर नियुक्ति हुई हो वहाँ फंड रिलीज करना, जमीन का आवेदन हो रहा हो या किसी तरीके की और मदद में यदि वह शामिल हो तो वो भी लाभ के पद में आता है। सो ऐसा कोई भी पद जो कि किसी भी अन्य व्यक्ति के निर्णय को प्रभावित कर सकता हो वह लाभ का पद माना जाता है। तो ऐसे ही नहीं हम किसी को Office of Profit या लाभ का पद कह देंगे, कुछ शर्तें हैं जिनके अनुसार ही ये पता लगाया जाएगा कि ये लाभ का पद है या नहीं। अब हमारा प्रश्न जो उठता है कि लाभ के पद पर रहने के कारण किन लोगों को पद छोड़ना पड़ता है। यह बात है जुलाई 2001 की। 2001 में उच्चतम न्यायालय के तीन संसदीय खंडपीठ ने झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता शिबू सोरेन की संसद सदस्यता इस आधार पर रद्द कर दी थी क्योंकि अगर आप देखें तो राज्यसभा में निर्वाचन हेतु नामांकन पत्र दाखिल करते समय वह झारखंड सरकार द्वारा गठित अंतरिम झारखंड क्षेत्र स्वायत्त परिषद के अध्यक्ष के रूप में लाभ के पद नियुक्ति थे। तो यह वह एक कारण बना जिसके कारण ये हुआ। तो ये एक आप उदाहरण कह सकते हैं जहाँ पे हमने देखा किस किस तरीके से लाभ के पद के होने के कारण आपको पद छोड़ना पड़ा, और ये वाक्य 2001 का है। ऐसे कई उदाहरण हम दे सकते हैं जहाँ पे लाभ के पद के कई तरीके के केस सामने आए। यूपीए के समय 2006 में भी एक ऐसी घटना घटी थी जहाँ पर लाभ के पद पर एक बड़ा विवाद खड़ा हो गया था। उस समय सोनिया गांधी को लोकसभा सदस्यता से इस्तीफा दे देना पड़ा था और देकर उन्हें रायबरेली से दोबारा चुनाव लड़ना पड़ा था। तो सांसद होने के साथ साथ सोनिया गांधी राष्ट्रीय सलाहकार परिषद के पद पर भी आसीन थी। इसी तरीके से वर्ष 2006 में भी एक और घटना सामने आई जहाँ जया बच्चन से जया बच्चन को अपने पद से हटना पड़ा था क्योंकि वे राज्यसभा सांसद होने के साथ साथ यूपी फिल्म विकास निगम की अध्यक्ष भी थी। लेकिन इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा फैसला लिया और उन्होंने कहा कि यदि अगर किसी सांसद या विधायक ने लाभ का पद लिया है तो उसकी सदस्यता खत्म होगी, चाहे उसने वेतन या दूसरे पद के लिए लिया हो या ना लिया हो।
हाल ही में एक और मामला सामने आया जहाँ आम आदमी के 20 विधायकों की सदस्यता भी लाभ का पद धारण करने के कारण रद्द की गई, राष्ट्रपति द्वारा निरस्त कर दी गई है। सो इस प्रकार हमने देखा कि लाभ का पद किसे कहते हैं और इसके अंतर्गत कौन-कौन से पद आ सकते हैं। सो उम्मीद है कि लाभ के पद के बारे में आपको जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल अच्छे से समझ आ गया है, स्पष्ट हो गया है। धन्यवाद।